सो हेलो फ्रेंग्स आप देख रहे हैं एक आटोमोटिव व्लोग्स आज की वीडियो में आपको टाटा नेक्स और इवी के प्राइस पर किलोमीटर कॉस्ट के इन्फॉर्मेशन आपको बताएंगे सो वीडियो को एन तक जरूर देखें and make sure अगर आप पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आउन कर लीजे ताकि जो भी निव वीडियो हम डालें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप पर जाए और आपकी अगर कोई क इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं उसके लिए आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर ले हमारा इंस्टाग्राम हैंडल नीचे फ्लैश हो रहा होगा तो आईए वीडियो को बिना देरी के स्टार्ट करते हैं इंडिया में पेट्रोल और डीजल के प्राइसे लगतार बढ़ रहे हैं और बढ़ रहे फ्यूल प्राइसे से लोग परिशान हैं क्योंकि अब आपकी एक कार राइड पहले से कहीं ज़्यादा महगी है फ्यूल का एक्सपेंस भी ज़्यादा आ रहा है इस सूरत में लोगों के पास किफायती इलेक्रिक वीकल्स पर शिफ्ट करने एक अच्छा आप्शन हो सकता है क्योंकि पैट्रोल और डीजल से चलने वाले वीकल्स के कमपैरिजन में इलेक्रिक वीकल्स को यूज करने में एक्सपेंस काफी लेस आता है और यह इन्वेस्मेंट बचत वाला भी है ऐसे में काफी लोग इलेक्रिक वीकल्स पर शिफ्ट करना चाह रहे हैं आज हम आपको एक ऐसी इलेक्रिक एस्यूवी के बारे में बताएंगे जो सिर्फ 290 रुपीज के खर्च में 500 किलोमीटर तक की डिश्टेंस ट्रैक कर सकती है हाँ इस एस्यूवी का नाम टाटा नेक्सॉन इवी जिसकी प्राइस 14,24,000 रुपे से स्टार्ट होती है और ये का सिर्फ 9.9 सेकेंड में 0-100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पकड़ लेती है इस कार में पर्मनेंट मैगनेट AC मोटर लगा है जो 245 न्यूटन मीटर का पीक टॉक जनेट करता है और साथ ही इस कार में IP67 सर्टिफाइड 30.2 किलोमीटर आवर की लिथियम आयन बैटरी भी दी गई है फास्ट चार्जर से इसे एक आवर में 80% तक चार्ज कर सकते हैं एक बार फुल चार्ज होने पर Tata Nexon EV 312 किलोमीटर तक की डिस्टेंस तै कर सकती है यानि सिंगल चार्ज पर यह कार 312 किलोमीटर की ड्राइविंग रेंज देती है जो की काफी शानलार है जैसा कि आपको पहले भी बताया है कि SUV में 30.2 किलोमीटर की बैटरी दे गई है यानि अगर देखा जाए तो फुल चार्ज करने में 30.2 यूनिट बिजली एक्सपेज होगी यानि अगर 6 रुपे पर यूनिट बिजली की दर मानी जाए तो इसे एक बार फुल चार्ज करने में 181.2 रुपे तक का खर्च सिंगल चार्ज में आएगा इसे आप 312 किलोमीटर तक डिस्टेंस कवर कर सकते हैं इसकी कैलकुलेशन के मताबिक इसका पर किलोमीटर तक का खर्च 58 पैसे के करीब आता है इस कार को 500 किलोमीटर चलाने में 290 रुपे तक की बिजली खर्च होगी तो जो कि आपके लिए बेहत की 5-3 इन्वेस्मेंट रहेगा तो आज की वीडियो में बस इतना ही आई होप आपको वीडियो इंफॉमेटिव और इंडरस्टिंग लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को जादर से जादर लाइक करें शेयर करें और कॉमेंट करके अपने सजेशन्स में हमें बताएं ताकि हम उन पर वीडियो बना कर आप तक पहुँचा सकें और इस चैनल को सपोर्ट करें क्योंकि आपके सपोर्ट से ही हमें मोटिवेशन मिलता है तो वीडियो देखने के लिए आपका थैंक्स स्टे सेफ एंड हेल्दी वी अर हेलमेट वाइल राइडिंग एंड वी अर सीट बेल्ट वाइल ड्राइविंग सो मिलते हैं ऐसी किसी निव वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल लखिए और देखते रहिए एके आटोमोटिव ब्लॉक्स